जिसमें आप अपना कोर एप्स बना सकते हो स्टेबिलिटी में आपके एप्स और मोटे मोटे एप्स दिखाए देंगे इस तरीके सब्सक्राइब पहरों को सिर्फ यह पे फ्रीज करने और अपनी बॉड़ी को प्लेज के साथ यह वेलकम बैक तू अधर व्लोग आइस तो आज करेंगे अपना एप्स का वर्काउट और एप्स के वर्काउट गर्व मैं तीन से चार एक्सराइज इस लेकर आएँ आप लोगों के लिए जिसमें आप अपना कोर एप्स बना सकते हो चलो चार एक्सराइज में कौन-कौन स रिप्लेस करेंगी बट इस पे थोड़ा सब कुछ करेंगे हाट करेंगे अपने इसको वैरियेशन इसमें थोड़ा डिफरिंट रहेगा करके दिखाएंगे आप लोगो ताकि और अच्छे से पिक्चर किलियर रहे आपको चलो यहाँ पे रखेंगे अपना वेट इस तरीक स्टेबिलिटी रखनी है जिसमें स्टेबिलिटी जब नीचे जाएंगे पैर तो ब्रीध इन करना है उपर आएंगे तो ब्रीध आउट करना है कि इसके चार सेट करने हैं चार इसलिए क्योंकि फोड़े से और अच्छे से पुछ करोगे अपने एप्स को ज्यादा मस्कुलारिटी में आपके एप्स और मोटे मोटे एप्स दिखाए देंगे क्यों कि लोगर के लिए प्रेंड करेंगे आप इसमें चलते हैं अपनी दूसरी एक्सराइस करेंगी वह भी हम प्लेट से करेंगे स्ट्रेंथ के अगोडिंग लेना लाइट वेट लोगे तो ज्यादा रैपूटिशन निकालोगे उतना ज्यादा आपको एप्स पे एफेक्स आएंगे तो चलो करके दिखाऊंगा किस तरीके से करेंगे ताकि आतों को इस तरीक कैसे रखने का स्ट्रेयट बिल्कुल यह पर डोनों को मिलना ना एगर इस तरीक से यहां पर आएगा वेट यहांपर जब नेचे जाओगे तो आपको इस स्ट्रेच करना ए और अपना जो इनेर घ्री वह कॉंसेंटरिशन करना है उसके चलो इसकी भी आपको 4 sets लेने है, पर set पे at least आपको 12-15 repetitions लेने ही लेने है, ताकि अच्छे से आपको effects आइं और ये वाली exercise करोगे तो आपको अपर app space effects बहुत अच्छे और तगड़े वाले आएंगे, चलते हैं अपनी तीसरी exercise पर, तो अपनी जो तीसरी exercise रहेगी वो करेंगे, कि आपको आपको करके दिखाता हूँ पैरोगों कुछ धोड़ा सा आप क्लोज कर लें चेस्ट से ताकि आपको एरिया अच्छा मिलेगा चलो भाई ब्रीद इन ब्रीद आउट जरूर अच्छे से रखें इसके भी आपको तीन से चार सेट लेने पर सेट पे आपको एट लीस्ट बारा से पज़रा रेपिटेशन लेने आपके साइड ओब्लिक्स को प्रेन करने के लिए बहुत अच्छी एक्टिव एक्सराइज करके देखना मज़ा आएगा चलते है अपनी चौथी एक्सराइज पर इसी पर करेंगे कहीं जरूरत नहीं ज्यादा एफर्ट्स लगाने की जरूरत नहीं है दिमाग और कॉंसेंट्रेशन दोनों एक साथ रखे मज़ा हैगा आपको स्प्रेंड करने में चलते हैं चौथी एक्सराइज रहेगी वह भी हम प्लेट से करेंगे किस सरीके से करेंगे पैरों को सिर्फ यहीं पर फ्रीज करना है और हमें ऊपर आना अपनी बोडी को प्लेट के साथ कि जब नीचे जाओगे तो ब्रीज इन करना है यहां पर ब्रीज इन ब्रीज आउट ब्रीज इन ब्रीज आउट इसके भी चार सेट लेने हैं पर सेट पर कम से कम 12 से 15 रेपिटेशन ही लेने का इस आपको अपने एपस अच्छे करने हैं तो I hope कि जीवाली वीडियो ये session जो मैंने आप लोग के साथ share किया है पसंद आए और channel पे नहीं हो तो please do subscribe, like and share ऐसे ही प्यार बनाए रखो guys और मिलते हैं अपने next vlog में कुछ नहीं exercises के साथ, कुछ नहीं बातों के साथ बहुत सारी excitement के साथ तब तक अपना ख्यार के बनी फैमरी वागान, okay? Bye, take care